Hi everyone. Remember, जब आप स्कूल आते थे, जब ये कोरोना नहीं था, तब आप जब राइट करते थे तो आपकी पेंसिल जब शार्पन करते थे तो उसका जो डर्ट निकलता था, उसकी जो शार्पनिंग निकलती थी, वो मैम आपको हमेशा कहाँ पे बोलते थे, कहाँ पे डालने की? You have to throw it in the dustbin, ब इन अ बिन। आपको पता है आपके फोनिक प्राइमर रीडर में भी ये बिन जैसा वर्ड है, फिर एक छोटा बॉय है, ये सब कहाँ पे दिया गया है? This all is given on page number 1770 of your phonic primer reader. यहाँ पे क्या दिया गया है? Here are the other sentences of vowel I. Today we will read these sentences and then we will write the sentences in your notebook. Okay? चलो करते हैं। Students, open page number 1717 of your phonic primer reader. Here I am going to teach you how to read and write the sentences of vowel I. Look, what can you see in the picture? There is a small kid, एक छोटा सा बच्चा है जिसके नेक में, गले में बीब लगाया हुआ है, बीब बांधा हुआ है। ये मैंने आपको समझाया था ना, ये क्यों लगाते हैं? क्योंकि खाते वक्त उनके ड्रेस, उनका ड्रेस बिगड़े नहीं। Then this green colour is what? It is a ब इन अ बिन। फिर ये एक टिन है, टिन के ऊपर ये क्या है? रेड कलर की प इन अ पिन एंड ये येलो कलर की न ई ब nib. Come on, let's start reading. S E D Sid, I S is a K E D kid, full stop. Sid, ये जो छोटा बच्चा है, the small kid, उसका नाम क्या है? सिड है। Sid is a kid. Sid is a kid. Sid एक स्मॉल बॉय है। ह ई ही, ह एज हैज अ ट इन अ टिन, फुल स्टॉप। सिड के पास क्या है? यहाँ पे ये ही किसके लिए यूज हुआ? ही यूज हुआ सिड के लिए, छोटे से बच्चे के लिए। He has a tin, उसके पास एक टिन है।
अ न ई ब nib, A N D and, a प ई न pin. This is a new word, A R E R. Are कब यूज होता है? जब एक से ज्यादा चीज के लिए, एक से ज्यादा चीज की बात हो रही होती है, तब हम लोग क्या यूज करते हैं? आर यूज करते हैं। जैसे देखो, फर्स्ट सेंटेंस में हमने देखा सिड इज अ किड, सिर्फ एक ही छोटे बॉय के बारे में बात हो रही है, एक ही बॉय के में बार, एक ही बॉय के बारे में बात हो रही है, तो is use किया हुआ है। जैसे मेरे हाथ में ये एक पेंसिल है, तो I will tell this is a pencil. But अगर मेरे हाथ में ये एक की बजाय instead of this one pencil there are two pencils, then what I, what will I say? This are two pencils. One thing के लिए, सिंगुलर के लिए हम लोग I S is use करते हैं, and more than one thing की जब बात होती है then we use A R E R, are. फिर से पढ़ते ये सेंटेंस, अ न ई ब nib, A N D and, a प ई न pin, are on the ट in a tin, full stop. A nib and a pin. A nib माने वन निब, एक निब, एंड, एंड माने और, और अ पिन, एक पिन। वो कहाँ पे है दोनों चीजें? Are on the tin, tin के ऊपर है। Okay, come on, next sentence. A ब ई ब bib is on स ई ड सिड, फुल स्टॉप। सिड ने क्या पहना हुआ है? बिब पहना हुआ है। ओके, नेक्स्ट is स ई ड सिड is ब by a ब in a bin, full stop. Sid is by a bin. Sid bin के नजदीक है। ओके, फिर है T H E the B in a bin H as a has a L E D lid. Full stop. The bin has a lid. You can see this. ये बिन का क्या है? ढक्कन। ये बिन का लीड है। Okay. Now let's revise all the sentences for one more time. Sid is a kid. Sid is a kid. He has a tin. He has a tin. A nib and a pin are on the tin. A nib and a pin are on the tin. A babe is on Sid. A babe is on Sid. Sid is by a bin. Sid is by a bin. The bin has a lid. Full stop. The bin has a lid. Okay. Now let's write the sentences in your notebook. Come on. First of all, we will give the heading. Capital S E N T E N C E S. ये S E N T E N C E ये सेंटेंस होता है और एक से ज़्यादा लिख रहे हैं इसलिए मैंने पीछे एस ऐड किया। Okay, let's write the first sentence. Sid is a kid. S E D Sid. आपने यहाँ पे एक चीज नोटिस की, सिड क्या है? सिड एक बच्चे का, एक बॉय का नेम है। यहाँ पे वैसे भी फर्स्ट है तो इसलिए तो कैपिटल आएगा ही, पर अगर बीच में भी होता तो भी हमेशा वो कैपिटल आता। Sid is a K E D kid. Sid is a kid. एक बार और लिख लेते हैं। स E D Sid is a K E D kid. Full stop. Now come on the next page and we will write the other sentence of vowel I. He has a tin. He किसके लिए यूज हो रहा है यहाँ पे? सिड के लिए यूज हो रहा है। ही मार्जिन से ही आपको शुरू करना है। ह ई ही, ह एज अ हैज, अ ट ई न टिन। स्टूडेंट्स अगर आप चाहो तो आप, ज़रूरी नहीं है कि आप मेरा ही देख के लिखो, आप खुद भी लिख सकते हो। मम्मा को बोलो फोनिक प्राइमर रीडर में से आपको डिक्टेट करे सेंटेंस। टू लेटर वर्ड्स तो आपको आते ही, ह ई ही आएगा, ह एज अ हैज भी हमने वॉवेल ए में कर दिया था, अ तो सबको आता है और टी ने वॉवेल आई का वर्ड है, तो इट्स सो इजी ना, तो आप खुद भी लिख सकते हो। Okay, he has a T in tin. Full stop. अभी आपको क्या करना है, you have to complete this two sentences. Sid is a kid and he has a tin. On you have to write the both sentences on whole page. अभी नेक्स्ट पेज पे आ जाओ and write down a bib, a b e b bib, is on, किस पे था बीप? सिड पे था। अभी देखो यहाँ पे सिड लास्ट वर्ड आ रहा है, फर्स्ट नहीं है, फिर भी उसका एस कैसा है? कैपिटल है, क्योंकि सिड किसी का नाम है, इसीलिए कहीं पे भी लिखेंगे उसका लेटर, फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल ही आएगा। अ ब ई ब बेब is on स ई ड Sid, full stop. Okay, ये आपको ये sentence you to write it on the whole page. Now I am giving you the sentences for homework. Write down capital H dot and W. Okay, और फिर यहाँ पे एक एरो कर दो और फर्स्ट सेंटेंस लिखो, Sid is by a by a b in a bin, full stop. Sid is by a bin. How many times you will write this sentence? 1, 2, 3 and 4. यहाँ पे फिफ्थ लाइन पे हम एक दूसरा एरो करेंगे and we will write one more sentence, that is the T H E the B in a bin H as a has a L E D lid. The bin has a lid. Full stop. Okay. Now turn the page. अभी हमारा जो एक लंबा वाला सेंटेंस था ना, जो लेंदी वाला sentence, I am dividing into two parts. क्या था उसमें? A nib and a pin are on the tin. तो मैं उसको हाफ हाफ करके मीनिंगफुल सेंटेंस बनवा बना के आपको लिखवा रही हूँ। लिखो, अ न ई ब nib is on the T in a tin. Full stop. 1, 2, 3 and 4. Leave 4 lines. Again make an arrow on the fifth line and write down last sentence of your homework. A P in a pin is on the T in a tin. Full stop. Okay. So students, here we end writing the sentences of vowel I given on page number 17 in a phonic primer reader, and along with that we also end vowel I. Next time I will teach you something new. Till then, bye everyone. Take care. See you soon.